तो फाइनली दोस्तों तो हम लोग कोंच गए हैं वेरावल रेलेवे स्टेशन और यह रहा बाहर का नजारा इसके बाद से आगे से ओटो रिक्सा पगड़के सीधे सौमनाद मंदिर जाएंगे नमस्कार दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पहले से पता है कि अभी चल रहा है सावन का महिना और अगर आप ऐसे में सोच रहे होगे कि सौमनाद महादियो के दर्सन हम करने कैसे आए भीर बहुत जादा होगी तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ वैसे तो सावन का जो पूरा महिना ही भीर देखने को मिल जाएगी लेकिन खास करके सौमबार के दिन भीर बहुत जादा होती है तो अगर आप बैसे तो तीन सौमबार निकल चुके हैं और आखरी सौमबार बचा है अगर आप दर्सन करने के लिए आते हो तो लेकिन अगर आप सौमबार को छोड़के आप अधर दिन में आना चाहते हो तो आसकते हो आप अधर डे में आते हो तो आपको भीर थोड़ी सी कम देखने को मिल जाएगी और आपको जो दर्सन है महादेव के आराम से हो जाएगे वहीं अगर आप सुमबार के दिन आते हो तो उस दिन बहुत ज़ादे भीर होती है तो आपको हो सकता है कि थोड़ी अच्छी तरीकी से दर्सन ना हो पाएं तो दोस्तों महादेव के दर्सन तो हमने अच्छी तरीकी से कर लिए हैं और आप हम जा रहे हैं दरिया साइट इंजोई करने के लिए प्रवाद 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 बढी है कि इव अ कि यू Messiah भाती है क对्सल भादी कि अ कि पाती है कि आने किव झाल झाल